पाटीदार आरक्षण आंदोलन के दौरान हिंसा भी हुई थी और इस दौरान कई लोगों पर मामले दर्ज किए गए थे। इन्हीं मामलों को सरकार के पास कई बार पाटीदार नेता लेकर गए कि केस जो है उसे वापस लिया जाए, लेकिन अब तक ये केस वापस नहीं लिए गए हैं। इसी को लेकर अब Hardik Patel एक बार फिर आंदोलन का रास्ता अपना रहे हैं। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ Hardik Patel खुद मौजूद है। हार्दिक भाई, ये बताइए, एक बार फिर आंदोलन की आपने आगाज किया है, क्यों आपको लगा कि ये जरूरी है?
देखिए, मैं ये चाहता हूँ कि इसको डायरेक्ट आंदोलन के रूप में ना समझे। शुरुआत से ये समझिए कि लगातार सरकार ने ये कहा था कि हम मामले वापस करेंगे, लेकिन बाद में आनंदीबेन चले गए। आनंदीबेन ने डेढ़ सौ मामले वापस किए थे। बाद में विजय रूपाणी की सरकार रही, पाँच साल तक रही, उन्होंने कोई मामले वापस नहीं किए। भूपेंद्र भाई की नई सरकार आई, उसने भी कहा था कि हम एक महीने के भीतर मामले वापस करेंगे। समाज के कुछ प्रमुख लोग भी उनसे जाके मिले, उन्होंने कहा ठीक है चलो एक महीने में फैसला लेंगे। आपको ये मालूम होगा कि समाज के प्रमुख जब मिल के गए तो उसके तीन दिन के बाद तुरंत ही भाजपा के जितने भी संसद मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है पटेल कम्युनिटी के, वो भी जाके मिले कि यार आप केस वापस करें। तो कहने की बात यह है कि भाजपा के लोग भी चाहते कि केस वापस होने चाहिए, तो फिर दिक्कत कहाँ आ रही है? दिक्कत आपको ये आ रही है कि यार Hardik Patel है, उसके साथ लोग हैं, उसका केस अगर वापस ले लेंगे तो फ्यूचर में हमें दिक्कत आ जाएगी। आप पूरी तरह से हम लोगों से खफा है, द्वेष की भावना से हम लोगों को परेशान करना चाहते हैं, इसलिए वो केस वापस नहीं कर रहे। तो हमने ये सोचा कि अब सरकार चाहती ही ये है कि हम आंदोलन के रूप में आए, हम लोगों के बीच जाए, लोगों को लोगों को सरकार के खिलाफ बगावत करने के लिए खड़ा करें। तो अगर आपको ये मंजूर है तो हम ये करना शुरू कर देंगे। तो हमने कहा कि हम एक से इस एक तारीख से लेकर एक मार्च से लेकर तेईस मार्च तक हम लोगों के बीच जाएंगे, संवाद कार्यक्रम करेंगे, भाजपा विधायकों से मिलेंगे, उनको गुलाब का फूल देंगे और कहेंगे कि हम इस आंदोलन में मदद करें। अगर वो हमारे साथ नहीं है तो 23 मार्च के बाद हम बड़े पैमाने पर जनसभाएं करेंगे, यात्राएं करेंगे, पदयात्राएं करेंगे, लोगों से मिलकर सब लोगों को एकजुट करके सरकार के खिलाफ खड़ा करने का काम करेंगे।
शहीद दिन है 23 मार्च को और आप उसी दिन से ये कह रहे हैं कि हम अब पद यात्राएं करेंगे, आप लोगों का जन समर्थन लेकर सरकार के सामने खड़े रहेंगे। 2020 दिसंबर में चुनाव होने हैं, चुनाव से पहले ही क्यों ये सारी चीजें आपको याद?
नहीं नहीं, चुनाव मत समझिए। मैंने यही कहा कि हम दो साल से ये तो बात कर रहे थे। मुझे ये था कि भाई समाज के लोग बात कर रहे हैं, समाज के प्रमुख लोग बात कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं सरकार कुछ फैसला करेगी, लेकिन सरकार करने न जाने मुझे अब क्यों आना पड़ा है, इसीलिए क्योंकि सरकार चाहती ये है कि अब आंदोलन के सामने ही हम घुटने टेकेंगे, क्योंकि हमारे आंदोलन के सामने सरकार ने घुटने टेके थे। तेईस मार्च की जब तक बात है, मैं गांधी, सरदार और नेहरू के मानने वाला इंसान हूँ। मैं उनकी विचारधारा को लेकर लोगों की मदद करने का काम करता हूँ, लेकिन ये सरकार ये चाहती है कि भाई कोई भगत सिंह बनकर हमारे सामने लड़े, तो ठीक है, शहीद दिन है, शहीद दिन भगत सिंह को नमन करके आप लोगों के सामने हजारों की संख्या में नौजवानों को आंदोलन के रूप में खड़ा कर देंगे।
लेकिन कहीं ना कहीं पाटीदारों की जो बात थी तो पाटीदार मुख्यमंत्री दे दिए गए, तो उसको, उसको लेकर भी आप लोग कई बार मतलब कहीं मंशा आपको नहीं लगती है सरकार की कि केस सरकार वापस लेना,
अच्छा, हमारी लड़ाई देखिए, हमारी लड़ाई किसी मुख्यमंत्री के लिए नहीं है। मेरा संविधान ये कहता है कि मुख्यमंत्री कोई भी बन जाए, उसका काम होता है सभी समाज के लिए काम करना। हमारा मुख्यमंत्री, इसलिए हम बात, हम तो विजय भाई रूपाणी जब मुख्यमंत्री थे तब भी ये बात मामले उठा चुके हैं। कहने की बात यह है कि सरकार की जिम्मेवारी होती है कि जो गलत हुआ है उस पर काम करना चाहिए। देखिए, हमारा
मतलब क्या Hardik Patel Congress के कार्यकारी अध्यक्ष के तौर पर ये आंदोलन करेंगे?
सामाजिक रूप से मैं बात कर रहा हूँ, अगर कोई ये समझ रहा है कि मैं congress के कार्यकारी अध्यक्ष के अध्यक्ष के रूप में ये बात कर रहा हूँ तो वो समझे आप। सवाल ये है कि ये जितने भी मामले बहन हुए हैं वो एक भी मामला बलात्कार या हत्या का नहीं है। ये सारे मामले धारा 144 का मामला है, नॉन पर, बिना परमिशन की सभाएं के मामले है, रोड शो के मामले है, कहीं मान लीजिए कि थोड़ा लफड़ा हो गया उसका मामला है। पंजाब में हमारी सरकार ने किसान आंदोलन के सारे केस वापस लिए, राजस्थान में गुर्जर आंदोलन हुआ सारे केस वापस लिए गए, महाराष्ट्र में मराठा आंदोलन हुआ सारे केस वापस लिए गए। इसी गुजरात में इसी सरकार ने पद्मावती फिल्म के खिलाफ जो क्षत्रिय समाज के लोगों ने आंदोलन किया था वो केस वापस लिए गए। तो पटेलों के केस ही वापस क्यों नहीं लिए जा रहे? कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी ये चाहती है कि भाई पटेल मुख्यमंत्री बना लिया है, ये हार्दिक और कुछ लोग जो आंदोलन कर रहे हैं उनको करने दो, पटेल जाएंगे कहाँ?
मंशा ही नहीं है सरकार,
मंशा ही नहीं लग रही। समाज के बड़े बड़े लोग जाके मिल चुके, फिर भी कुछ फैसला नहीं ले रहे। ठीक है, हम तो आपके माध्यम से यही कहना चाहेंगे कि हमारे आंदोलन के कारण रोजगार और शिक्षा में हजारों लोगों को फायदा मिल रहा है और वो हजारों लोग भी ये चाहते हैं कि केस वापस होने चाहिए।
लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से सरकार की अगर बात की जाए तो सरकार ये कह रहे हैं कि कानूनी जो दावपेच है उसको सुलझाकर हम ये केस वापस लेंगे, तो सरकार क्या पाँच साल में कानूनी दावपेच सुलझा नहीं पाई है?
देखिए, दाव पेच कानूनी जो होते हैं वो हम सब जानते हैं कि कौन से दाव पेच होते हैं। कानूनी दाव पेच बहुत सिंपल होते हैं कि मान लीजिए कि कोई किसी केस के मामले में अगर सजा मिल, मान लीजिए कि मुझे दो साल की सजा मिल गई है, मैं, मैं जानता हूँ कि इसको इसमें मुझे सरकार राहत नहीं दे सकती, ठीक है, चलो उसमें तो हम लड़ेंगे, हाई कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, लेकिन जिस केसों के मामले अभी भी पुलिस स्टेशन और लोअर कोर्ट में पड़े हैं और कोर्ट डायरेक्ट आदेश कर सकती है उस मामले में, मैं भी कानून को जानता हूँ, बत्तीस केस थोड़ा वकील मैं भी बन चुका हूँ, जो कोर्ट हाई लोअर कोर्ट में पड़े हैं, पुलिस के पास पड़े हैं और जिस केसों के भीतर किसी पर्सनल व्यक्ति ने एफआईआर नहीं की और सरकार ने की है, वो सारे मामले वो विड्रॉ कर सकते हैं। अगर वो करना चाहे तो कर सकते हैं। क्योंकि क्योंकि सारे मामले गलत तरीके से, और देखिए दा, कानूनी दाव पेच की आप बात करें तो पहले 140 के सामने वापस तो लिए हैं, और उसी केस का हवाला देते हुए हम लोगों पर केस किया था, वो केस तो वापस लिए, तो इस केस को भी वापस कर सकते हैं। और मैं ये नहीं कहता कि हम कानून के खिलाफ जाके कुछ करें, लेकिन कानून के दायरे में अगर किसी को राहत मिलती है तो हमें मिलनी चाहिए।
चलिए, ये थे Hardik Patel जिनका कहना है कि कानूनी दायरे में रहकर अगर राहत मिलती है तो सरकार को ये सारे केस जो है वो वापस लेने चाहिए। कैमरा पर्सन उज्जवल ओझा के साथ गोपी घांगर, अहमदाबाद, Aaj Tak.